लंबे समय से टलते आ रहे इंदौर नगर निगम का बजट अब आखिरकार 12 जून को पेश होगा एवं इस पर 13 जून पर बहस होगी, जहां अब तक इस बजट के पेश होने के पूर्व इसको लेकर राजनीतिक बयानबाजी का दौर शुरू हो गया है।
दरअसल निगम की नेता प्रतिपक्ष का आरोप है कि बजट के लेट होने के पीछे महापौर की कामनी है, क्योंकि वह आज तक अपने कार्यकाल में कभी भी समय पर बजट नहीं ला पाई हैं, जिसके कारण शहर के विकास कार्य भी प्रभावित हुए हैं और इस साल बजट लेट आ रहा है, जो बड़े दुख की बात है, क्योंकि बजट के इस्तेमाल करने के लिए बहुत कम समय मिलेगा और निगम ने जो उपलब्धियां हासिल की हैं वह निगम आयुक्त और उनकी टीम है। वहीं इसके विपरीत इंदौर सांसद शंकर लालवानी के अनुसार बजट में इस बार शहर हित के कई प्रस्तावों को शामिल किया गया है, जिसमें उनके सुझाव भी शामिल हैं। वहीं कांग्रेस द्वारा लगाए जा रहे आरोपों को लेकर भी उन्होंने प्रदेश सरकार पर निशाना साधा है। उन्होंने कहा कि जब से कांग्रेस की सरकार बनी है तब से विकास कार्यों की गति रुकी हुई है और अब प्रदेश की कांग्रेस सरकार समय पर नगर निगम को मासिक क्षतिपूर्ति की राशि का भुगतान नहीं कर पा रही है, जिसके कारण शहर का विकास प्रभावित हो रहा है।
बारह तारीख को बजट आ रहा है, बहुत अच्छी बात है, परंतु देर से आ रहा है। महापौर जी अपने कार्यकाल में किसी भी साल समय पर बजट नहीं लाई। बहुत दुख की बात है क्योंकि बजट लेट आना मतलब शहर का विकास और निर्माण कार्य रुक जाता है। परंतु महापौर जी को ये सारी बातें कभी समझ में नहीं आई हैं और जितना भी श्रेय अगर महापौर जी खुद ले रही हैं तो मैं फिर से महापौर जी को कहना चाह रही हूँ कि महापौर जी, आपके कार्य और आपके निर्णय हमेशा लेट आए हैं, कभी समय पे नहीं आए हैं और हमेशा गलत रहे हैं। ये नंबर वन आने का श्रेय केवल और केवल अधिकारी और हमारे सफाई मित्रों का है, जो उन्होंने मेहनत करी और जो उन्होंने वॉचिंग करी, और मनीष सिंह जी का है जो वो इस शहर को इस लेवल पर लेकर आए। आशीष सिंह का है जो इस लेवल को उन्होंने बरकरार रहा रखा, परंतु यहाँ कहीं महापौर जी और बीजेपी की कोई कार्य पद्धति या कोई कार्य करते हुए हमें लोग।